तो बेसिकली आज के इस वेले पर हम बात करेंगे Poco X3 Pro और जो उसके रिप्लेस्मेंट पर जो मिल रहा है पर जीतने भी प्रोसन कॉनस में जो भी प्रोसन कॉनसे बता दुगा जो पथो के प्रोस होंगे वह Poco X4 Pro 5G का कॉनस होगा ठीक है और जौ पोको X4 Pro 5G का प्रोस होगा वह Poco X3 Pro का कॉन में आ जाएंगे ठीक है सबसे पहले पहले पौको के अंदर जो भी प्रो यह वो बता देता हूं सबसे पहले बाइब इसका प्राइस इसका प्राइस 1000 सेंव विरियंट दोनों का सेंव विरियंट 1000 रुबिस आमें कम देना पड़ता है पोको एक्सरी प्रो के लिए फिलाल अभी नोट डिलीवारेबल दिखा रहा है मेरे डिली फिलाइस विरियंट नीच यह रूपय में रहा था ठीक है यह फास्ट वान है यह प्राइस डिफरेंस बिट्वीट फिं अ बॉत अफ देम सेकंड जो हमें प्रोज मेरे को प्रोज लगा पोको एक्स्री प्रोज़ उसके अंदर हमें फोर के मेरा सेटप मिल जाता ठीक है प प्रोजो पोम्त्राइब पो के अंदर बहुत्त के लुए उसका प्रोस के अंदर पो सृ प्रोसे ने उसका स्टोरै क पर आगर हम उस पर कोई नहीं यह सीन नहीं इस फूर्के नहीं कर सकते हैं और 80 पर हम पर प्रसके यह आप कर सकते हूं इससे जदा नहीं सकते हैं वही पोको एक्सेटि प्रोपे रिडियो हमें वीडियो रेकोर्डिंग का थोड़ा अच्छा मिलता है और fps भी जादा मिलता है इन कंपारेजन टू पोको एक्सफोर प्रो फाइब जी नेक्स जो प्रोज पोको एक्स्टी पो के अंदर वह बाइस का सेल्फी केमरा जो होता है फ्रॉंट के मेरा वह ट्वेंटी मेगा विक्सल के हैं अगर हम कंपार करें इसको फ ईधर 6 Hmong प्रोक्र 5G से फोको एक्स्ति प्रो का सेल्फी केमरा वेटर था उसका क्यल्क एक्स्ट इंदर वह वह बाइस को स्क्रीन रेकोडिंग का सपोर्ट ही पोको एक्स्तिप्र पर हम स्क्रीन डेकोडिंग कर सकतें hausak 8p 60fps यहreyाज 5G को आगर लू तो फिर उस पर हमें स्क्रीन रेकोर्डिंग 1080 भी 30 fps तक मेक्सिमाम मिलता है इसे ज्यादा मिलता नहीं है सो इसलिए वह बेटा वे आगर स्क्रीन रेकोर्डिंग के मामले में बात करें तो फिर पोको एक्स प्रो डेफिनेटली नो डाउट बेटा वे पोको एक्स प्रो प्रो 5G से क्योंकि उस पर हमें 60 fps तक सपोर्ट मिल जाता है पर हमें पोको एक्स फॉर फाइब फाइब बिट्वीन देम बॉद ऑफ देम वह भाई उसका जो प्रोसेसार है हमें पोको एक्स प्रो पर हमें नो डाउट सबसे अच्छा मतलब इंदीस रेंज सबसे अच्छा वाला प्रोसेसार मिल रहा था क्योंकि उस पर हमें मिलता था स्नेपड्रागन 860 जो कोई भी टास्क कॉ अगर मैं इसको बोलू अगर मैं पोको एक्स प्रो प्रो 5G के बारे में बोलू तो हमें स्मूथ पर मिल जाता है 40-45 fps ऐसा ही कुछ मिल जाता है पर आगर हम HD मैक्सिमाम हम HD तक जा सकते हो और HD पे हमें high fps ही मिलता है इससे जदा जाता नहीं है तो अगर पर्फॉमेंस के माम हुआ नहीं तो नो डौट प्रोसेसर प्रफॉमेंस के मामले में पोको एक्स प्रो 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 5G से बैटा है हर तरीके से सी ओंविडुज़ जुद्वाच के अंदर में फ्लेक्षिप प्रोसेसर मिलता था और यह वाला फोन है पोको एक्स प्रो 5G से तो भैक्या बोले 695 5 मिलता है तो उसके रहाँ बाहरे नहीं करते हैं रहे प्रोसेसर की मामले में पर्फोरमेंस के मामले पोको एकल फोड़ नोड़ आउट हर हमेशा जीतता है इसके बाद पोको एक प्रोके अंदर और भी थोड़े-थोड़े सबसे पहले में मेंशन करना चाहूंगा उसका लूक अच्छा है क्यूंकि उसके बेक साड में थोड़ा सा अच्छा लगते हैं क्योंकि हमें प्लास्टिक मिलता है और इतनाए मेरे और इसका रियर केंवरा जो सटक हैं उप अध Deborah अच्छा है वह थोड़ा सा चोटा था ओक और्श वह बढ़ता तो सो इसके लिए मैंने स्कीन इउस्किया कह सत्य जिस toen D इसके जो तरबुद और गळा उसका जो जहें की सारिक रफ एक सारें ले श्मिंट प्रफो पर तरहां मिलता था जो 48 ने कमेरा ने प्रियर का में केमेरा सेंसर और हमें Poco X4 Pro 5G के अंदर मिलता है भाई 64-megapixel का में केमेरा सेंसर अलग बाते हैं सेंसंग और sony का सेंसर दोनों अलग-अलग होते वह अलग बाते बड़ सेंसर का कैपसिटी जो है न वह मेगापिक्सल जो ज्यादा मिलता है हमें Poco X4 Pro 5G के अंदर नेक्स्ट जो चीज में मेंशन करना चाहूंगा Poco X4 Pro के बारे में कि भाई उस पर हमें मिलता है Super AMOLED display with 120 hours refresh rate और साथी में 1200 nits का maximum brightness के बासिटी भी मिलता है फिक ब्राइटेस हमें 1200 nits तक मिलता है जो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि हमें Poco X3 Pro के अंदर मिलता था LCD टाइप स्क्रीन जो वह भी 128 सपोर्ट करता था पर स्क्रीन टाइप था वह डिस्प्ले टाइप था LCD पर हमें X4 Pro 5G के अंदर हमें मिल जाता है 360hz का touch sampling rate तो इसका touch sampling rate थोड़ा ज्यादा है Poco X3 Pro से क्योंकि उस पर था 240hz का और इस पर मिलता है 360hz का touch sampling rate नेक्स्ट जो प्रो में में मेंशन करना चाहूंगा Poco X4 Pro 5G का वह वह बाइप स्का चार्जिंग स्पीड इस भी गाइस नो कि हमें Poco X3 Pro के अंदर मिलता था 33W का MI का टार्बो चार्जर पर हमें यह जो Poco X4 Pro 5G उसके अंदर हमें मिलता है 67W का MI सूपर सोनी चार्जर तो वह उसका चार्जिंग स्पीड भी ज्यादा है Poco X4 Pro 5G का Poco X3 Pro से ज्यादा है चार्जिंग स्पीड क्यों और एक चीज जो डिफरेंट दोनों के अंदर भाई Poco X3 Pro जो था वो था 4G वाला फोन ठीक है पर जो Poco X4 Pro है उस पर 5G लगा हुआ है मतलब उस पर 5G हमें मिलता है हां उसको इंडिया उसमें इंडिया का 7 बेंस मिलता है 5G 5G बेंस एनसे का 7 5G मिलता है और साती में इसके Poco X3 Pro पे मिलता था Bluetooth 5.0 पर इसके अंदर मिलता है में Bluetooth 5.1 जो थोड़ा और एनांस वर्शन है पुराने वाला जो 5.0 वर्शन है Bluetooth का उसे थोड़ा सा एनांस है यह 5.1 वान सो मैंने बास दोनों फोन का प्रोज बात किया है मैंने प्रोज के लिए बात किया है क्योंकि मैंने APPLAUSE X4 Pro 5G के लिए कॉन्स है और जो पोको X4 Pro 5G का प्रोज है वह Poco X3 Pro एक्सा प्रोज सुक्का उसकाप उसका कॉंस इसका कॉंस इसलिए मैंने कंस को लेकर आलेक्शि कुछ नहीं है आप समझ जाएंगे क्योंकि इसकाει कॉन्स अरुसका प्रोज इसका कॉंस मतलब हेंड़ा से बले बीट्वीन तो वही आप समय जाना आपको वीडियो पसंद आ होगा थेक्स पूर आचीन टेक्क्राइब बाबाई बहुत कर्मी लग रहे हैं